एक तरफ जीत ही जीत, एक तरफ खीज ही खीज होली में बीजेपी की मुसकां, होली बात कॉंग्रिस का भी घमासां चार राज्यों में बीजेपी के प्रदम्षन से जहां पार्टी में उत्सा उमंग के रंगुलार इस होली में भी नजर आ रहे हैं तो वहीं इस होली को श्युपुरी की नर्वर पंचायत में जीत ने भी खास बना दिया है। मद्रपिदेश में फागुन का महिना ही कुछ ऐसा है कि ये बीजेपी को जी और कॉंग्रेस को टीज दे जाता है। 20 मार्च को ही तो कमलात ने सीम पत से इस्तिफा दिया था। सिंधिया के बीजेपी में शामिल होने से कॉंग्रेस सरकार गिर गई। हलाकि इस बार भी स्मार्ट से कॉंग्रेस भी घमासान की तयारी में है। इस कारेकियों के साथ में हम जहां एक और संभिधान की व्याख्या को प्रदेशित करेंगे वहीं मद्व देश में हमारी चुइनी सरकार को गिराने की बारे में जो प्रक्रत किया गया। उसको बताएंगे। तीसरा यह है कि आगामी समय में हम कांग्रेस को संख्रित करेंगे इस दर्टी से 20 तारिकोत प्रदेश के सभी जुलों में तेरंगा यात्रा निकाली जाएगी कांग्रेस के कारकरता तेरंगा जंडा लेकर जिला कांग्रेस कमिटी द्वारा निर्धारी इस्तान से अमबेट क कि बचाना और इस प्रकार की बातें वो कर रहे हैं जिनों ने इस देश के अंदर संब्विधान की हत्या किए लोक टंत्रा की हत्या करने वाला कोई दर इस देश के अंदर है तो वो कongreis कोंग्रिस ने होली के बाद का प्लान बना रखा है वैसे एक दिन पहले कमलनात ने सिंधी का ल्यान समीती का भी गठन किया यानि होली भले ही बीजेपी खेलेगी लेकिन उसके रंग उतारने की तैयारी कॉंग्रिस ने भी इस बार की है ये बात और है कि उसे सफलता कितनी मिलती है नमश्कार में हूँ मनोस्यनी और हमारा आज का मुद्दा है होली बात संग्राम गमासान का प्लान बना रखाया आज हम इसी मुद्दे पर बात करेंगे मेरे साथ तीन मेमान जुड़ेंगे मैं उनसे आपका परचे कराता हूँ डक्टर हितेश बाजपेई साब है प्रिवपता भारती जंता पार्टी के सर आपका सागत है चो तरी राकेश सिंग साभ है परचाओ दिखाई दे रहा है लेकिन उससे पहले जैसा वीडी शर्मा कह रहे थे केला रसका परणाम आया है तो होली के रंग में जादे बीज़ेपी नजर आ रही है मैं आपके बंसर न्यूज के मात्यम से बैठे हुए सभी हमारे मित्रों को बढ़ाई देता हूं और मद्द प्रदेश के सभी आपके दर्शुकों को भी घरदेश से बोली की शोप कामनाई प्रिशिद करता हूं और मैं सुनना था आदर्णी श्री वीडी शर्मा साहब को संभिधान के वारे में स्रीमान गोलवलकर जी ने क्या कहा इनकी जो कुस्तक थी जिसमें 133 नवनीत विचार उसमनों ने लिखा है कि संभिधान ये कुट्टे बिल्लियों के लिए है जो बना है 1961 और ये कहा है कि संभिधान को तो विल्कुस समूल नश्ट कर देना चाहिए जी और नश्ट करना ही नहीं भावना यहां तक घणित थी मैं पुस्तक लेके बैठता हूँ अगर बाद पे जी कहेंगे तो उनों समझ रहा हूँ आपका मूड क्या है कहिए कहिए आप फूली का रंग है आज जी मैं बिल्कु तत्यात्मक बोलूंगा जो भी बोलूंगा आप बहुत अलग से उठाके ऐसी कॉंट्रोवर्सियल चीज लेके आते हैं जिसका दिनेशी भी सत्यापन कर देंगे तो मांद लूंगा मैं यह भी पढ़े लिखे होने पर ही प्रशन रहता हूं सत्यापन दूसरे से नहीं कराना मैं पुस्तकर पढ़ती देखें तो सर किताब आपके हाथ में हैं और मैं पुर्ण ने लिखा है 133 गुरुजी का समग्र दर्सन प्रश्ट 3 पे लिखा हुआ है खंड 3 प्रश्ट 128 पे कि इस इसको जड़ से हटाकर तद अनुसार सम्विधान सुद्ध करना चाहिए अब सुद्ध क्या है मैं यह नहीं समझ पाया उसमें परिवर्द समयाद रुकूल करना वही रहा है सुद्ध की बात कर रहा हूं परिवर्ध करना मैं इटली वाला होगा हमारे पास जो शुद्ध करने का मतलब हैं कि जो नावश्ट कानून है जो दबाओं में बनाए इगए बनाए गए चीथे हैं उन सब को रिपील कर है हमने यह सुद्ध करना है हमने ट्रिपल तराग को हटाया यह सुद्ध करना है एक बार सुन लेते हैं आप नाराज नहीं हो आपका मौका मिले तब बोले बहुत ताइम है उन्हें पढ़ लिया करो व्याख्या हमसे करा लिया करो आप कानून की ब्याख्या नहीं कर सकता ठीक से जरूत पड़ेगी तो जो व्यक्ति इस अहिंकार में होता है कि मुझसे बहतर कोई करता हुए उसको बजवा देंगे पढ़ लेना उन्हों ने यह का कि सम्मिधान को सुद्ध करना है तो कर रहे हैं सुद्ध इसलिए सुद्ध और सुद्ध यह अमेंडमेंट सब्ध है उसमें जोड़ना और खठाना सब्ध है सुद्ध करना इसलिए मनोज जी के आधरनी द लिखी इसलिए उन्होंने का कि मुझे सुद्ध करना है इस ने बीस तारीक को भी सुद्ध करने की तैयारी मिल्कुल वी स्थारी जो दिन था वो काला दिन था मद्ध प्रदेश के एक चुनी हुई लोगतांत्रिक सरकार को गिरा देना गैर कानूनी तरीके से और आठाहस क करना अपने तरीके से लोगतंत्र का मजा पुड़ाना है समिधान का मजा पुड़ाना जी तरेक चुना हुआ हुए विपक्ष के नेता द्वारा अविश्वास प्रस्ताओं को लाना और उसके बाजू में खड़े होके अट्टाहास करके उसकी धज्या उड़ा देना ये भी बचन न जाये मैं रगवंसी हूं मैं रगवंसी की जात पर भी प्रस्टिन लगाता हूं सर वो केरवा कोठी वाले आज तक नरा जाएं आज तक आप से मैं केर्वा कोठी की कर रहा हूं मैं सिव्राज की कर रहा हूं साक्षात प्रभुहरी हि new दहेंड यही सब चलता रहिए batter的時候 मैं सुना बर्धा सर मैं सांसे बैठा था और मैंने आपका hood सुना है और आज 나सिंग के चेहरे उड़ती हवायां देखीए कर लो नहीं आज तो यहीं रहने देते हैं नहीं डिवेट कर लो और जिस गती से मैं गुज़रा हूँ उस नहीं आप बहुत अच्छा बोले थे वह घावाइस्टक उनके दिलों में कितनी होली निकल गई सर उसी सम्विधान की दजियां उनाई थी बाजू में खड़ो के उपनेता के रूप में आप इतने ब्यक्त का दूरूप से बोलना है तो तो मुझे कुछ कहना नहीं है आपकी दजियां ओड़ चुकी है आपको दुबारा चेर में नहीं बनाए गया है आप कार्या ले नहीं जा रहे हैं वीजेपी का आपने वहिश्कार किया हुआ है पता नहीं कौन सी अख़बारों समझ में नहीं आ रहा है आजकल आप कहा से पड़ते हैं श्वीस अब नादा मुझे अश्चार कर दिया करें जैसे नहीं है तो आप सर ऐसी बातें नहीं बोलेंगे जो गैर कश्चात नहीं नहीं सर देखिए यहाँ पर मेरी भी आपकी पार्टी रही है फूट आपकी पार्टी में पढ़ी है बोलते हम कोड जाए हमें पबलिक के बीच जाते है पबलिक जिताती है इसके लिए आपकी पार्टी में आप अधि mention हमको ईनने की जाते हैं अच्छी किताब हो नहीं कि प्णिदा हुग हॉना थिए आपको ग्यान और सदमुद्धी और दे दे चलिए सर मैं लोट रहा हूँ इतनी आपकी उम्र है उतनी विदार सभा में काट दिये बाज़ी जी मैंने आपके दमें जोबने सब्सक्राइब पर अज़ली को गाल जाएक और शुरूदे क्यों करें कि अरे भी हम आपने तरकों से आपको नश्ट कर देंगे देखो गुस्सा हो गया आगे तो बोलूगा मैं कहूंगा संग चरंगे जंडे का बिरोती है अबिये को चाही औरी आप लिया राएए देनays जिये सक्तर में चाहोँगा अलग जानेला रहा ए différentर होटी है हुली का दिन ही कैसा होता है जिसमें रंग भी लगते हैً गुलाल भी उड़ता है कहीं खुसिया होती है तो कहीं खीज जिसे हम कह रहे थे लेकिन इस अब चलता रहता है चुना में हार जीत होती रहती है बीस तारीक को कॉंग्रेस संभीदान बचाओ यात्रा निकाल रही दूसरी तरफ हम भारती जंदा पार्टी को देख रहे हैं वो जीत से उस साहित है राजनीती में भी अलग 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 रंग होते हैं और समय के साथ पनोध जी वो बदलते रहते हैं कभी किसी पर रंग curtains की फोंग्रों की ब्हूम का एक जासी रही है कि यह नहीं कह सकते कि यह पाक साफ है और यह दागदार है जैसे जिस तरह से हम अपात का का एक हर साल ये बनाते ने कि 24 जून को या 23 जून को कि देश में आपातकाल लगा था तो एक हम एमरजेंसी भारती जिनता पार्टी ब्रोध करती है। वो इसको याद रख रही है तो उसके लिए भी जरूरी है कि उन कार्णों को कि समीक्षा करें जिन कार्णों से सरकार गर गई थी और उसमें सुधार क्या है। तो आज क्या जरूत किस पराज नितिक दल को है। जो जीतता है वो कहीं न कहीं धीरे-धीरे कब एहम उसके अंदर हभी हो जाता है। पता नहीं होता है। जो कॉंग्रेस का हम देख रहे हैं जब एक बार देश में आपने जब सब जगे राज करने लगे हर चीज ठीक होने लगी। इंद्रा गांधी तक राजीव गांधी भी बहुमत ले आए। उसके बाद आप पियाद करिए कि 90 के बाद से जो कॉंग्रेस पार्टी का पतन हो रहा है। तो दीरे-दीरे पतियां और जड़ें कमजोर होती है। तो आज उस इस्तिति में है ना तो हमें तो उस ब्रक्ष क भारती जन्ता पार्टी ने जिस तरह से अपना ख़़ात ब्रक्ष मजबूत कर रही है। तो कॉंग्रेस का जब चरन हो रहा है। तो कॉंग्रेस को तो आज जरूत है। हम देख रहे हैं कि G23 की एक्टिविटी फिर से चालू हुई है। तो सब को पता है कि गांधी परिव में हैं तो फैसला लेना है। आप लगता हैजी 23 को सानिय गांधी के खिलाप राहुल गांधी के खिलाप चुनाव लड़े ना। जस तरह से राजनितिक प्रिकरिया है। आप परिवार के खिलाफ है। आप जो है न質 हЭं नहा चाहते हूं। आनिता इस से नुक्सान किसको ह हो रहा है पंग्रेस पार्टी को हो रहा है भारती जनता पार्टी में इतना लंबा नहीं खिषता बिवाद दोनों का जो है न कि वह उन्हों ने तो जो है उसको धुआ उठने से पहले रिपेर कर लेती इसलिए आज वो इतने राज्यों में दिखाई रहे रहे हैं आज वो य कहता है कि आज इसके खराब दिन है इसके अच्छे दिन है कि एक कश्मीर फाइल चल रहा है तो लोग दिवा ने ऐसे 1977 में जब चुना हुआ तो लोग जनता पार्टी को बहुमस से ले आए तो यह सब चलता रहता है कोई बहुत जो है कॉंग्रेस पार्टी अपनी काम कर र ही है 20 तारीक को एक संभीधान बचाओ यात्रा निकाल रही तिरंगा लेकर निकले की बाहर लेकिन दूसरी तरफ हम यह भी देख रहे हैं कि आपने आज एक चुनाओ भी जीता चुनाओ बहुत छोटा है लेकिन कई बार चुनाओ से एक मैसेज बढ़ा जाता है क्योंकि य अंग्रेश जो कर रहे हैं उससे यह भी समझ आ रहा है कि वह याद दिला रही है उनमद्दाताओं को उन लोगों को उसकी बीच में बने रहना चाहती है यानि एक तरफ चैलेंज तो है देखिए एक बात जो मानिक उप्ता जी ने कही है आप कोई भी कार्यकरम बना लीजे है को हर दल को अधिकार है विपक्षम है क्यों नहीं बनाने चाहिए तो पहले तो उस कारेकरम की कारकरता की बीच सुईकारता क्या है क्या है क्या है हमने डिजिटल अभियान देखा कैसा बाउंस हुआ खुद कमनलाज जी का बयान है कि उसमें बहुत फरजी बाड़ा गए और इस पर बार-बार अपन लोग चर्चा भी कर चुके हैं इसके बाद आप बीच से आप ती रंगा भी निकाल लीजे साब को इसमें गुराइट फुड़ना है वह आपका अलोक तांतरीक अधिकार है लेकिन पहली चीज किसी भी कारेकरम की नीतिगत सेंक्टिटी क् क्यों निकाल रहे हो दिनेश जी ने बहुत अच्छा रस्ता सुझाया है कॉंग्रेस को कि पहले ये तो तेह करो निकाल क्यों रहे हो फिर उसके बाद कारिकरता को समझाओ फिर जनता को समझाओ खाली है और वह भी नहीं हो पाती है तो देखिए आज बहुत भटक गई है म को कहने मुझे कोई गुरेज नहीं है ऐसा नहीं होता था पहले कि को लेकिन वहीं बात हुई ना लगातार सफलता है मिलती गहीं तो इसमें सब भूली है उनको लगा साब हुई तो हमारा एक अधिकार है देश के उपर और आप सोचिए कि लगातार अवनती हो रही है मतलब मैं इसमें कहने में कोई गुरेज नहीं रखूंगा और अब केवल भूपेज जी और राजस्थान की सरकार बची हूँ बूपेज जी की हो और आप देखिए बूपेज जी जैसे कश्मीर फाइल देखिए बूपेज जी ने जो भी टिपड़ी किरी हूँ उनका अधिकार ह है वो लेकिन कम से कम फिल्म को देख कर तो उन्होंने कोई टिपड़ी करनी चाहिए ना तो मुझे अच्छा लगा कि चलो भाई ये डिबेट में तो विश्या आया फिल्म का भी उद्देश ये था कि उस पर चर्चा हो कि ठीक हुआ नहीं हुआ कौन लोग थे कौन जिम्म को बहुत नुकसान हुआ कई जगे पर जो हमारी सीटों की कमी मैं इस बात को मैं कितिनी बार आपके सामने कह चुका हूँ लेकिन साब हमने पंदरा महीने शिवराज जी के नेतरत पे उसे मन्धन भी किया आपने देखा और रोज साड़े नोबजे सुबह आ जाते थे जब विपक्ष में थे और सब जानते हैं कि कॉंग्रेस की सरकार बीस तारीक को कोई हमने नहीं गिराई है लेकिन जब भई एक बड़ा धड़ा निकल कर आया उन्होंने हमारे सीट नेतरतों से बात करी कि नहीं साम यहां नहीं रह सकते और वह बाइस विदायक सिद्या जी के न आप किसे हैं कैसले लोग लेकिन तारीक को आप जो आप लोगा जाया है जिस दरंगा यातरा को निकल है चार राजMost के पड़ना के सामने जी 23 हम सब को दिखाई देरा है कहीं तो समिक्शाग कहीं तो बिचार यही करना ही पड़ेगा कि कैसे हो रहारा यह ठीक है की दोजार 18 में आप लोग आए, सत्ता में आपकी बापसी हुई, अब वो कैसे हुआ, क्या हुआ, उसके बाद फिर उक्चुनाओ हुए और भारती जंता पार्टी चुनाओ जीतकर सरकार बना ली, तो अब वो चीजे तो खत्म हो जाती, लेकिन आगे की राह बनाने के लिए ये लोगो जैगा, और कॉंग्रेस भी पूरे तरीके से, चाहे वो घरगर चलो अभियान हो, चाहे सोचल विडिया के मात्यम से हो, चाहे तरंगा यात्रा के लिए, प्रतेक राजनितेक डल का कतब है, अपने कारिकरताओं को चेतन रखे और ऐसे कारिकरम करे, अब जहां तक बहुत अ समय लगा, अंग्रेस वो दल है, इस हिंदोस्तान की जनता ने पहले हिंदू मासवा को जड़ाया, पिर जनसंग को जड़ाया, उनके दीए में तेल नहीं रहने किया, पिर जनता पार्टी को जड़ाया, और कई वरसों तक भारती जनता पार्टी तर किनार बनी रही, संसत क मूत आतने के लिए, यह कुपलब्दी तो है, यदि वहां मूत आतने के लिए, एक राजनितिक दल को 55 साल लगे, सत्ता बनाने में, और एक राजनितिक दल 55 साल तक अपने संग्ठन की दम्रदेश में रहा कारिकर, अब जुमें जुमें अगर 7-8 साल से कॉंग्रेस के कमज तो अगर हम कोई कारिकरम करेंगे, तो उसी पर टिपड़ी है, ऐसी करेंगे, अपने गरेमान में ज्हाग के नहीं देखेंगे, कि अटल जी और अडवानी जी लोगसमा में नहीं पहुंच पाते थे, चुनाव हारते थे, अटल जी किसी बच्चे को नहीं मालूम होगा, अ जवानत जब्त हुए, जवानत जब्त होने के बाद सरकार में प्रदान मंतरी बने, वो लगातार चुनाव जीत रहे हैं, और कॉंग्रिस बहां थी, जहां अर्ज से फर्स पर आई, तो उस पर बिचार तो होगा है, तब ही हम सक्री कर रहे हैं, तब ही हम लोगों को एक्ट देश चलेगा रोजगार देने से, देश चलेगा उद्धो धंदे बढ़ने से, ज़ता है समझ रही है, जी, मैं जवाब लेता हूँ, मैं जवाब ले, जी, कुझे, मैं फिर मैं कहूंगा, बहुत नाराज हो जाएंगे, लेकिन फिर भी होली का दिने, सुनने की छंपता र नहीं लगातार, भई आपने सब कुछ बताया, हमारी उन्मती क्यों रही है, इसका कोई तो कारण होगा, दिनेश जी ने अपने जो दिमाग से कुछ तो ध्यान दे तो, आचा, दूसरी बात सर में कहना चाह रहा हूँ, आपने पांच राज्यों के चुना हुए, मैं जो ज के अधीन, एक परिवार के अधीन कॉंग्रेस को बनाए रखना, ही तो कारण है जो G23 खट्टे हो रहा है, यहां अरुण यादो जाने की कगार पर हैं, या बाकी लोग हैं, इवन चौदरी साब जो गए, वो ऐसी थुड़ना गए, वो प्रताडित हुए उस समय बही, इसल की लो कॉंग्रेस से कवार के अधीन के अध्यक्शन ही बनाए गए, अभी तीन दिन पहले कह रहे थे, मैं कार्या ले नहीं चार रहे हो, दिनेश जी, यह जो आप भी कहा रहे थे, आप जिस बात की चिंता कर पाएगी, आप जैसे लोग कहा टिकेट मिल पाएगा, वो कहा जीता हो गए, चिंता मत करो. आप पूरा दोर देखेंगे, नबे के बादी, नवासी के बादी यह सारी इस्तितिय हो, इसके पहले तो नहीं थी, भारती जनता पार्टी इसके पहले ही तो थी इस्तिति थी, आप जब एक दल कमजोर हुआ, तो दूसरे दल को आफसर मिला, एदी 55 साल कॉंग्रेस और वो नेत्रे तो जबाब दे था, जबाब दे वो अपने उसके लिए नहीं था किसी परिवार के पृती, वो जनता के पृती जबाब दे था, और जिताती है, हराती जनता जिताती है, किसी चेहरे पर आप देखिए कि एक चेहरा जादा नहीं चलता, आप जो अटल वहरी स्थिती रहते हैं कि नेत्रित तो कौन करेगा और नेत्रित वेदि आप नेताओं में यह सुर्फ टवल होगी तो फिर नेत्रित आपको कहीं नजर नहीं आएगा पिल्कुल ठीक कह रहा है और इस पर साहद विचार करने की आवश्यक्ता होगी जो कांग्रेस कर रही होगी सब सबकका अपना अदिकार है संबीदार में सबको अपने अधिकार मिले पक्ति बिपक्षि को अपनी बात रखने का आप सभी मेरानों का बहृत बहुत धन्यवाद है कि हम भी एक्टिव मोट पर हैं बहले किसी भी कायरिकम को लेकर आते रहें याने 2023 कैसा होगा यह इस तरह इशारा करता है मुझे दीजे जाजत नमस्कार